Good morning students, welcome to Hindi class. बेटा जैसा कि आप जानते हैं हमारे फर्स्ट टू चैप्टर का टेस्ट हो चुका है, अब रिवीजन चल रहा है। तो हम आज जो है आपका ये जो weekly test है ये आपका वीरवार को होगा। तो आज हम साहसी बालक जो थर्ड चैप्टर है रीडर का उसका रिवीजन करेंगे। तो इसमें ये पहले आपको रीड करवा चुके हैं। और जैसे रमन और दिव्या दो सगे भाई बहन हैं और वो स्कूल विद्यालय जाते हैं और विद्यालय जाते हुए जो है उनके रास्ते में एक नदी आती है और वो पुल पार करके प्रतिदिन जो है विद्यालय जाते हैं। उन्होंने एक व्यक्ति को डूबते हुए देखा और जो है रमन ने उसकी सहायता की और उसे बाहर निकाला, उसे अस्पताल पहुंचाया और इस प्रकार उसकी मदद की। इसके लिए जो है व्यक्ति ने उनका धन्यवाद किया और कहा कि तुम जो है एक महान बच्चे बनोगे। और जो है उस व्यक्ति ने जो है उसकी जो कहानी है वहाँ बताई कि उन्होंने मेरे, मुझे ऐसे बचाया। फिर जो है उन दोनों बच्चों को राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया। 26 जनवरी के पर्व पर इन दोनों साहसी बच्चों को हाथी पर बैठाकर परेड में दिखाया गया। ऐसे बच्चों पर हमारे देश को गर्व है। तो आप भी ऐसे ही बच्चे बने और किसी जो है ज़रूरतमंद की, किसी जो है मुसीबत में फंसे हुए व्यक्ति की सहायता करें। तो हमने क्या जीवन मूल्य सीखा इससे कि साहसी बच्चे देश का गौरव होते हैं। हमें दूसरों की सहायता करनी चाहिए और दूसरों की सहायता के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। तीसरा जो जीवन मूल्य है इस जो चैप्टर का, साहसी व्यक्ति धैर्यवान होते हैं। अब हम इसका अभ्यास करेंगे। आपको ये कहानी समझ में आ गई होगी, आप इसको रीड करेंगे तो और अच्छे से समझ में आपको आ जाएगी। तो इसका जो है ऑनलाइन टेस्ट आपका वीरवार को होगा। तो बेटा देखो ध्यान से, पहले शब्दार्थ रिवाइज करेंगे। मार्ग, रास्ता, चिल्लाना, जोर से बोलना, तैराक, तैरने वाला, प्रारंभ, शुरू करना, आरंभ करना किसी कार्य का या कुछ भी, प्रसन्न, खुश, आशीर्वाद, वरदान।
अचानक एकदम, प्रयास कोशिश, एकत्र इकट्ठा, साहस हिम्मत, महान बड़ा, पुरस्कार इनाम। ये बेटा शब्दार्थ जो है आपको लिखकर प्रैक्टिस करनी है। इसी प्रकार क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज भी जो आपको ऐसा लगे कि लिखने से अच्छे से रिवाइज होगी तो उस एक्सरसाइज को भी लिख कर देखना है। तो अब हम करेंगे मौखिक प्रश्न। रमन और दिव्या कौन थे? रमन और दिव्या सगे भाई बहन थे, भाई बहन भाई बहन थे। नदी पर क्या बना था? नदी पर एक पुल बना था। अच्छा तैराक कौन था? अच्छा तैराक रमन था। सही विकल्प पर टिक का निशान लगाइए। रमन और दिव्या कौन थे? कौन थे? भाई बहन। माता पिता, दोस्त, तो भाई बहन। विद्यालय घर से कितनी दूर था? एक किलोमीटर, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर। तो विद्यालय जो है, विद्यालय घर से एक किलोमीटर दूर था। और प्रतिदिन जो है वो दोनों बच्चे उस जो पुल को पार करके और एक मिल, एक किलोमीटर जो रास्ता है उसको पार करके जो है विद्यालय तय करके उस एक किलोमीटर रास्ते को विद्यालय पहुँचते थे। तैराक कौन था? दिव्या, व्यक्ति या रमन? तो रमन तैराक था। अच्छा, अस्पताल में व्यक्ति का क्या आरंभ हुआ, प्रारंभ हुआ? इलाज, झगड़ा या हंसना? तो इलाज, क्योंकि अस्पताल में उस व्यक्ति को ले जाया गया और उसका वहाँ पर इलाज शुरू हुआ। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। डैश पर एक पुल बना था, नदी। दोनों बच्चे अपने डैश लौट आए, घर। डैश उनकी बात सुनकर खुश हुए, माता पिता। ये दोनों बच्चे डैश हैं, महान। व्यक्ति ने कहा ये साहसी बच्चों पर हमारे देश को गर्व है। सही मिलान कीजिए। पुरानी जो है घटना। रमन दिव्या भाई बहन। डॉक्टर अस्पताल। साहसी बच्चे देश का गौरव। छब्बीस जनवरी बच्चों को सम्मानित किया जाता है छब्बीस जनवरी पर। प्रतिवर्ष चौदह नवंबर को इन बच्चों का चुनाव होता है और छब्बीस जनवरी पर इन बच्चों को पुरस्कार दिया जाता है। किसने कहा बचाओ बचाओ? व्यक्ति ने। ये दोनों बच्चे महान हैं। किसने कहा? रमन।
सॉरी बेटा, थर्ड नंबर पे आ गए हम पहले। तुम ज़ोर ज़ोर से बचाओ बचाओ की आवाज़ लगाओ, रमन ने। ये दोनों बच्चे महान हैं, किसने कहा? व्यक्ति ने, जो डूब रहा था। ये बच्चे एक दिन अपने परिवार, विद्यालय और देश का नाम रोशन करेंगे। तो ये किसने कहा? व्यक्ति ने। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सभी बच्चे विद्यालय कैसे पहुँचते थे? सभी बच्चे पुल पार करके विद्यालय पहुँचते थे। नदी में कौन डूब रहा था? नदी में एक व्यक्ति डूब रहा था। व्यक्ति को उल्टा क्यों लेटाया गया? व्यक्ति को उल्टा इसलिए लिटाया गया कि उसके पेट में भरा पानी बाहर निकाल सके। साहसी बच्चों को किस प्रकार सम्मानित किया गया? साहसी बच्चों को राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए चुना गया और 26 जनवरी के पर्व पर हाथी पर बैठाकर परेड में दिखाया गया। इस प्रकार बेटा इन प्रश्नों के उत्तर आपको अपनी रफ नोटबुक में लिखकर प्रैक्टिस करनी है। अभ्यास देखो बेटा, निम्नलिखित मात्राओं के शब्द पाठ में से ढूंढ कर लिखिए, ये आपको स्वयं करना है। रेखांकित शब्दों को बहुवचन में बदलकर वाक्य पुनः लिखिए। बच्चा पुल पार करके विद्यालय पहुँचा। बच्चा पुल पार करके विद्यालय, बच्चे पुल पार करके, क्योंकि बच्चा जो शब्द है इसमें इसको अंडरलाइन किया गया है और इसे हमें बहुवचन में बहुवचन में बदलेंगे तो इसकी क्रिया भी बहुवचन में हो जाएगी। बच्चे पुल पार करके विद्यालय पहुँचे। लड़का अच्छा तैराक था। लड़के अच्छे तैराक थे। नदी में मछली तैरती है। नदी में मछलियाँ तैरती हैं। व्यक्ति ने बच्चों की प्रशंसा की। व्यक्तियों ने बच्चों की प्रशंसा की। निम्नलिखित शब्दों के कोष्ठक में दिए गए शब्दों में से पर्यायवाची शब्द ढूंढकर लिखिए। भाई, भ्राता, बंधु। डॉक्टर, चिकित्सक, वैद्य। पानी, नीर, जल। प्रसन्न, खुश, हर्षित। समझिए और लिखिए। शान, शानदार। हवा, हवादार। माल, मालदार। जमीन, जमींदार। तो बेटा ध्यान दो, जो शब्द, जो मूल शब्द के पीछे लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन करते हैं, वे प्रत्यय कहलाते हैं। तो दार जो है प्रत्यय शब्द है और ये जुड़कर जो है इन शब्दों, जो मूल शब्द हैं, इनसे जुड़कर जो है नया शब्द बना है। तो इसलिए प्रत्यय शब्द हैं ये, प्रत्यय जुड़कर बने नए शब्द। ओके बेटा, तो आपको अपनी रफ नोटबुक में प्रैक्टिस करनी है इस चैप्टर की। आपका weekly test वीरवार को है। धन्यवाद।